तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। तो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के बुक से दूसरा चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा आसान है। टाइटल सुनकर आप लोगों को लगेगा कि ये चैप्टर बहुत ही बकवास है, मतलब कि उतना इंटरेस्टिंग नहीं है, लेकिन यकीन मानिए बहुत ही इंटरेस्टिंग है। किसी भी चीज़ को उसके कवर से, उसके टाइटल को मतलब ऊपर ऊपर ही ऊपर देखकर जज नहीं करना चाहिए। जैसा कि मैं आप लोगों को पहले ही पहले भी बताई हूँ कि डोंट जज a book by its cover, किसी भी किताब को उसके खोल से, उसके कवर से नहीं आंकना चाहिए। उसी तरीके से इस चैप्टर का टाइटल देखकर, टाइटल पढ़कर आप लोग ऐसा ना सोचें कि ये चैप्टर इंटरेस्टिंग नहीं होगा, मज़ेदार नहीं होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस चैप्टर का टाइटल है Mitti ka tel. Mitti ka tel के बारे में इस चैप्टर में बताया गया है, यानी कि ये मजमून है, निबंध है, जो कि Mitti ka tel के ऊपर लिखा गया है। Mitti ka tel की खसूसियत यानी कि विशेषताएं बताई गई हैं। Mitti ka tel जिसे देखकर ही लोग नाक मुंह ढक लेते हैं, नाक भौं चढ़ा लेते हैं, और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको Mitti ka tel का जो खुशबू होता है ना, खुशबू तो होता नहीं है, बदबू होता है, तो बदबू उनको बहुत ज़्यादा पसंद होता है। कुछ यूनिक लोग होते हैं, मतलब लगभग लोग मिट्टी के तेल को देखकर नाक मुंह ढक लेते हैं कि बदबू देगा, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि मतलब कि उनको मिट्टी का तेल का जो खुशबू होता है वो बहुत ज़्यादा पसंद होता है, एकदम पास जा जा कर सूंघते हैं। वही हाल है जिस तरह नहीं बाइक स्टार्ट किया जाता है तो पीछे से जो <laughs> धुआं निकलता है, तो बहुत सारे लगभग सभी लोग जो है ना उस धुएं को पसंद नहीं करते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे यूनिक होते हैं जो कि उस धुएं को सूंघना पसंद करते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पर Mitti ka tel के साथ भी होता है। बहुत ही ज़्यादा देखिए इंटरेस्टिंग बनाना ये हमारा काम है। आप लोग बस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक ज़रूर देखिए, हर एक पॉइंट को बिना स्किप किए समझिए, बिना स्किप किए वीडियो को अंत तक देखिए, ठीक है। ये चैप्टर एकदम मज़ेदार अंदाज में हम लोग कंप्लीट करेंगे, हंसते खेलते खिलाते हुए, ऐसा पता भी नहीं चलेगा कि ये चैप्टर कब कंप्लीट हो गया और कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके पहले वाले वीडियो में मैं खाका यानी कि पहला चैप्टर जो पढ़ाई थी जिसका नाम था नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, राइटर थे फ़रहतुल्लाह बेग, और वो चैप्टर एक खाका था। खाका किसे कहते हैं ये मैं आप लोग को इसके पहले वाले वीडियो में ही यानी कि जब फर्स्ट चैप्टर पढ़ा रही थी वहीं पर बता चुकी हूँ। अगर आप लोग फर्स्ट चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है Playlist का, जैसे ही आप लोग लिंक पर क्लिक करेंगे आप लोगों को वीडियो मिल जाएगा। तो आप लोग फर्स्ट चैप्टर अगर नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिए। वहाँ पर मैं आप लोगों को खाका बताई हूँ, नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, याद रखिएगा वो पहला खाका है। क्वेश्चन पूछा गया है आप लोग के एग्ज़ाम में कि उर्दू का पहला खाका कौन है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, उसको धीरे से टिक कर देना है आप लोगों को। और ये क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जाता है कि उर्दू के पहले खाका निगार कौन है, यानी कि खाका जो इंसान लिखता है ना उसको हम लोग कहते हैं खाका निगार, ठीक है। तो उर्दू के पहले खाका निगार मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ही हैं, यानी कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग पहले खाका निगार है और उन्होंने जो पहला खाका लिखा है वही तो पहला खाका कहलाएगा ना।
ठीक है। तो पहला खाका नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, और पहले खाका निगार कौन हो गए? तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। ये दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बहुत बार रिपीट हुआ है आप लोगों के एग्जाम में, इसी वजह से एक बार मैं फिर से यहाँ पर इस वीडियो में भी बता दे रही हूँ, ये दोनों क्वेश्चन याद रखिएगा। अब आज के इस वीडियो में हम लोग जो दूसरा चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं, इस चैप्टर से कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये हर एक पॉइंट को बताते हुए चलूँगी और आप लोग हर एक पॉइंट को अपने दिमाग में नोट करते चलिएगा, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Mitti ka tel जो कि एक मजमून है और इस चैप्टर के राइटर हैं Khawaza hasan nezami, ठीक है। और एक और बात कह देना चाहती हूँ कि इसका पीडीएफ आप लोग को Telegram पर भी डाल दिया जाता है, आप चाहे स्क्रीनशॉट लें या फिर पीडीएफ लें। मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप लोग क्या बोला जाता है, प्रिंट आउट करवा कर निकलवा लें, यानी कि जेरॉक्स करवा कर निकलवा लें, ताकि आप लोग अंडरलाइन करके हाईलाइट करके रिवीजन कर सके, प्रैक्टिस कर सके, ठीक है ना। चैप्टर वन जो कि मैं आप लोगों को इसके पहले वाले वीडियो में पढ़ा चुकी हूँ, उसका पीडीएफ भी Telegram पर अपलोड किया जा चुका है। एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को यूट्यूब पर क्लासेस भी कराए जा रहे हैं और पीडीएफ भी दिया जा रहा है। तो इस बात पर लाइक वीडियो को अगर आप लोग नहीं करते हैं तो बहुत गलत बात है। फटाफट वीडियो को लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना है, क्योंकि अगर आप लोगों से पैसा लेकर मतलब कोर्स नहीं दिया जा रहा है, यानी कि फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाया जा रहा है, पेड कोर्स से आप लोगों को तैयारी नहीं कराई जा रही है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पर ही पढ़ाया जा रहा है, देन आप लोगों की तो भी ये जिम्मेदारी बनती है कि आप लोग वीडियो को लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके करें। तो लाइक कर दे फटाफट, एक बार लाइक किया जाता है और बाकी जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। मैं चाहती हूँ कि वो स्टूडेंट जो पैसे की वजह से अपने कदम को रोक ले रहा है उसका भी कदम ना रुके, यानी कि फ्री ऑफ कॉस्ट। देखिए बहुत सारे लोग, अब कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका कमेंट आ रहा था कि मैम हमको उर्दू पढ़ना भी पढ़ना लिखना आता ही नहीं है और हमारा बोर्ड एग्ज़ाम है तो अब हम क्या करें। तो मैं बताई कि आपको कुछ नहीं करना है, मैं आप लोगों को बताती हूँ कि क्या करना है। आपको यूट्यूब पर सर्च करना है उर्दू फॉर बिगनर्स, ठीक है, वहाँ पर आप लोगों को मेरा वीडियो मिल जाएगा। उर्दू फॉर बिगनर्स नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि वहाँ पर उर्दू मैं सिखाई हूँ जो बिगनर्स हैं, यानी कि उर्दू में कुछ भी नहीं जानते हैं। एकदम स्टार्टिंग से वहाँ पर मैं अलिफ बे पे ते करके जो है उर्दू सिखाई हूँ, कैसे लिखा जाता है, कैसे पढ़ा जाता है। तो उर्दू फॉर बिगनर्स आप लोग यूट्यूब पर सर्च भी कर सकते हैं, नहीं तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में आप लोगों को उर्दू फॉर बिगनर्स नाम का प्लेलिस्ट देखने को मिल जाएगा। उसमें 40 वीडियो है। अगर आप लोग 40 वीडियो को देख लेते हैं तो फिर समझिए कि आप लोग उर्दू लिखना पढ़ना भी सीख जाएंगे और यहाँ तक कि दूसरों को पढ़ाना भी सीख जाएंगे। इतना ज़बरदस्त अंदाज में मैं आप लोगों को वहाँ पर उर्दू पढ़ाई हूँ एकदम स्टार्टिंग से। तो अगर आप लोगों का उर्दू कमज़ोर है, वीक है, अगर आप लोगों का हैंडराइटिंग अच्छी नहीं होती है, यानी कि आप लिख अच्छे से नहीं पाते हैं या फिर पढ़ अच्छे से नहीं पाते हैं, लिखना पढ़ना अगर आप लोगों को नहीं आता है उर्दू, तो फिर आप लोग उर्दू फॉर बिगनर्स यूट्यूब पर सर्च करें, नहीं तो इसी चैनल के यानी कि Gyapan academy यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में चले जाएं, उर्दू फॉर बिगनर्स प्लेलिस्ट आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। उसमें चालीस वीडियो है, आप हर रोज़ एक एक वीडियो करके देखें, चालीस दिन में कंप्लीट हो जाएगा, नहीं तो दो दो वीडियो करके देखें, बीस दिन में कंप्लीट हो जाएगा। मतलब जिस तरीके से भी हो सके चालीस का चालीस अगर आप लोग वीडियो देख लेते हैं और जैसा मैं वहाँ पर पढ़ाई हूँ उस तरीके से हर एक वीडियो को देखकर कंप्लीट कर लेते हैं तो समझिए कि आप लोग उर्दू पढ़ना लिखना और यहाँ तक कि पढ़ाना भी सीख जाएंगे, ठीक है ना। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि कहाँ से किस तरीके से उर्दू सीखना है आप लोगों को। बस आप लोगों को ज़्यादा समय नहीं लगेगा। अभी तो आप लोगों के एग्ज़ाम में एक साल बाकी है, अभी मार्च चल रहा है, फरवरी में, अगले साल फरवरी में आप लोगों का एग्ज़ाम है, तो अभी समय है, आप लोग आसानी से उर्दू सीख लीजिए, लिखना पढ़ना, और उसके बाद से उर्दू में तो एकदम गर्दा प्लस धुआं मचा देना है। टारगेट है हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड लाने की। मैं आप लोगों को दिलाऊंगी उर्दू में सौ में सौ मार्क्स। बस मैं जैसा कहती हूँ उस तरीके से आप लोगों को करना है और कुछ नहीं। तो Mitti ka tel इस चैप्टर के यानी कि इस मजमून के जो राइटर है, लिखने वाले, वो है Khawaza hasan nezami। क्वेश्चन यहाँ पर दो तरीके से पूछ सकता है। पहला इस तरह से पूछ सकता है कि Mitti ka tel के मुसन्निफ़ कौन है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा Khawaza hasan nezami। मुसन्निफ़ का मतलब क्या, लेखक। तो लेखक कौन है, Khawaza hasan nezami। नहीं तो क्वेश्चन इस तरह से पूछेगा कि Mitti ka tel मजमून के मजमून निगार कौन है। देखिए जो इंसान, जो शख्स मजमून लिखता है उसको हम लोग कहते हैं मजमून निगार। तो देखिए ये मजमून किसने लिखा है, तो Khawaza hasan nezami ने लिखा है। तो मजमून निगार कौन कहलाएंगे, तो Khawaza hasan nezami कहलाएंगे। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोग को Khawaza hasan nezami दिखाई दे उसको धीरे से टिक करना है। तो सबसे पहले हम लोग Khawaza hasan nezami के बारे में जानेंगे। जो भी इनके बारे में डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है वो सभी डिटेल्स मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिख दी हूँ और इसे जानना और याद रखना आप लोग के लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि चैप्टर से तो कम, राइटर से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो समझिए यहाँ पर Khawaza hasan nezami की पैदाइश दिसंबर अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी को, मतलब दिसंबर अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया में, जो कि दिल्ली में है ये, वहाँ पर इनकी पैदाइश हुई थी। देखिए बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी, आप लोग ज़रा यहाँ पर फोकस कीजिएगा। दिसंबर अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में Khawaza hasan nezami की पैदाइश हुई थी। तो कहाँ पर, तो दिल्ली के निज़ामु हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया में, जो इनका आबाई वतन था, यानी कि मूल निवास था, ये वहीं के मूल निवासी थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इनके वालिद यानी कि पिताजी का क्या नाम था, तो याद रखिएगा सैयद आशिक अली निज़ामी, और इनकी वालिदा यानी कि माँ का नाम था सैयदा चहेती बेगम। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि Khawaza hasan nezami की वालिदा का नाम क्या है, तो सैयदा चहेती बेगम ऑप्शन में दिया रहता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए अभी Khawaza hasan nezami बच्चे ही थे, मतलब कि इनकी बहुत ही कम उम्र थी, तभी इनके वालिदैन का इंतकाल हो गया, यानी कि इनके वालिद और वालिदा दोनों जन इंतकाल कर गए। तो फिर यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है आप लोगों के एग्ज़ाम में कि Khawaza hasan nezami के वालिदैन के इंतकाल के बाद उनकी कफ़ालत किसने की, तो उनकी कफ़ालत किए रहते हैं उनके बड़े भाई, मतलब बड़े भाई Khawaza hasan nezami के बड़े भाई सैयद हसन अली शाह। तो ऑप्शन में दिया रहेगा सैयद हसन अली शाह, उसको धीरे से आप लोगों को टिक करना है। ठीक है, और इससे हम लोगों को पता क्या चलता है कि Khawaza hasan nezami के बड़े भाई का नाम क्या है, सैयद हसन अली शाह। अब देखिए Khawaza hasan nezami जो है ना, इनके वालिदैन यानी कि इनके जो माता पिता थे वो इनका नाम कासिम अली रखे थे, और इनके जो मामू थे वो इनको अली हसन कहकर पुकारते थे। अब इनके वालिदैन अलग नाम रखे थे कासिम अली, और इनके मामू अली हसन कहकर पुकारते थे।
तो फिर कौन सा नाम, मतलब ये Khawaza hasan nezami के नाम से क्यों मशहूर हो गए? क्योंकि Khawaza hasan nezami ये जो नाम रखा गया था ये अल्लामा इकबाल द्वारा रखा गया था, यानी कि अल्लामा इकबाल जो है ना ये Khawaza hasan nezami लिखना शुरू कर दिए और Khawaza hasan Khawaza hasan nezami जो है ना वो Khawaza hasan nezami के नाम से ही मशहूर हो गए। ठीक है, भले ही इनके वालिदैन ने कासिम अली नाम रखा था और मामू इन्हें अली हसन कहकर पुकारते थे। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि Khawaza hasan nezami के वालिदैन ने उनका नाम क्या रखा था, या फिर Khawaza hasan nezami के मामू उन्हें क्या कहकर पुकारते थे, ठीक है, या फिर Khawaza hasan nezami नाम किसने रखा, तो अल्लामा इकबाल रखे रहते हैं। तो ये यहाँ से तीन क्वेश्चन बन सकता है और इनफैक्ट पूछा भी गया है। आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा क्वेश्चन पेपर उठाकर भी देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Khawaza hasan nezami की इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा जो है ना, जहाँ पर इनकी पैदाइश हुई थी वहीं से हासिल हुई थी, लेकिन आगे की तालीम के लिए मतलब कि जो कुरान शरीफ पढ़ना था, कुरान और हदीस की तालीम जो है ना ये मुख्तलिफ़ असातिज़ा यानी कि अलग अलग उस्ताद से हासिल किए थे, मुख्तलिफ़ जगहों पर जाकर मुख्तलिफ़ असातिज़ा से ये कुरान और हदीस की तालीम हासिल किए थे। ठीक है ना। अट्ठारह बरस की उम्र में इनकी शादी हो गई थी, अट्ठारह साल के थे तो अट्ठारह बरस में ही इनकी शादी हो गई। किससे? तो सैयदा हबीब बानो से। ये इनकी चचा की लड़की थी सैयदा हबीब बानो, तो इन्हीं से Khawaza hasan nezami का निकाह हो गया, शादी हो गई। लेकिन कुछ सालों के बाद सैयदा हबीब बानो का इंतकाल हो गया। तो फिर Khawaza hasan nezami जो है ना दूसरा निकाह किए सैयदा महमूदा बानो से, यानी कि इनकी दूसरी बीवी का नाम क्या है? सैयदा महमूदा बानो। ठीक है, उसके बाद से इनकी ज़िंदगी में मतलब बहुत सारे परेशान बहुत सारी परेशानियों का इनको सामना करना पड़ा था, ढेर सारी मुश्किलें इनकी ज़िंदगी में आई, लेकिन वही इंसान बाजीगर कहलाता है, वही इंसान सक्सेस इंसान कहलाता है, वही इंसान आदमी कहलाता है जो अपने ज़िंदगी के मसले को, अपने ज़िंदगी की मुश्किलों और परेशानियों को दूर करके उनसे लड़ करके जीत हासिल करे। ठीक है ना। तो उसी तरीके से उन्हीं में से एक थे Khawaza hasan nezami। इनकी ज़िंदगी में बहुत सारी परेशानियां थी, लेकिन ये उनसे डरे नहीं, हारे नहीं, बल्कि उनका सामना किए और जीत भी हासिल किए थे। Khawaza hasan nezami के एक रिसाला का नाम याद रखिएगा, निज़ामुल मशाइख। निज़ामुल मशाइख नाम का रिसाला जो है ना Khawaza hasan nezami जारी किए थे। रिसाला यानी कि पत्रिका, ठीक है, और ये पत्रिका जारी किए और फिर अलग अलग जगह पर जाकर जो है ना ये बहुत सारी सर्विस दिए थे। और जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि इनकी ज़िंदगी में ढेर सारी परेशानियां थी, इनकी मुखालफत करने वाले बहुत सारे लोग थे जो कि इनके ख़िलाफ़ थे, लेकिन उससे इनका कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, मतलब इन पर उन सभी लोगों का कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। ये अपनी ज़िंदगी में जो इनका गोल था उसके प्रति ये आगे बढ़ते गए, काम करते गए। ठीक है, और ये दो सौ से ज़्यादा किताबें लिखे थे, याद रखिएगा दो सौ से ज़्यादा किताबें लिखे थे। और जितनी भी किताबें लिखे थे वो एकदम सादा ज़ुबान में, ठीक है, कोई डिफ़िकल्ट लैंग्वेज का, कोई डिफ़िकल्ट लफ्ज़ का यूज़ ना करते हुए एकदम सादा ज़ुबान में, जिस तरह हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं, एकदम सादा सलीस ज़ुबान में ये अपने किताबें लिखे थे और कितनी किताबें तो तकरीबन 200 से ज़्यादा, याद रखिएगा। मुख्तलिफ़ तीर्थ स्थानों की भी इन्होंने यात्रा की थी और हिंदू साधुओं से फ़लसफ़ा वेदांत भी सीखा था, याद रखिएगा। अलग अलग तीर्थ स्थानों पर ये गए थे, यात्रा किए थे और हिंदू साधुओं से ये फ़लसफ़ा वेदांत भी सीखे थे। और अपनी मौत से 50 बरस के लिए, यानी कि अपनी मौत से 50 साल पहले ही ये अपनी कब्र बनवा चुके थे। ठीक है, सोचिए बहुत आगे की सोच रहे थे ये, अपने मौत से 50 साल पहले ये कब्र बनवा चुके थे कि जब मैं मर जाऊंगा, मेरा इंतकाल हो जाएगा तो मुझको इसी कब्र में दफन किया जाएगा। ठीक है, और याद रखिएगा Khawaza hasan nezami की तसानीफ़ का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है। तसानीफ़ यानी कि क्रिएशन, जो कि Khawaza hasan nezami द्वारा क्रिएट किया गया, इनके द्वारा लिखा गया है। जैसे कि रोज़ नामचे, कलमी चेहरे, सी पारा दिल, ये तीनों तसनीफ़ याद रखिएगा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ तक कि Khawaza hasan nezami जो है ना, श्री कृष्ण पर भी एक किताब लिखे थे। ठीक है, क्वेश्चन यहाँ पर इस तरह से पूछा जाता है कि मुंदरजा ज़ैल में से कौन Khawaza hasan nezami की तसनीफ़ नहीं है, और ऑप्शन में ये तीनों तसनीफ़ का नाम दे देगा और एक ऑप्शन में ऐसे तसनीफ़ यानी कि ऐसे किताब का नाम दे देगा जो कि Khawaza hasan nezami के द्वारा नहीं लिखा गया है, तो वही हो जाएगा उसका सही आंसर। ठीक है ना, आगे बढ़ते हैं। Khawaza hasan nezami की सवाना यानी कि बायोग्राफी का नाम याद रखिएगा, ये सवाना लिखे थे निज़ामी बंसुरी के नाम से। सवाना का मतलब क्या, बायोग्राफी, जीवनी। तो Khawaza hasan nezami जो है ना, वो निज़ामी बंसुरी के नाम से सवाना लिखे थे। और ये किसकी सवाना है यानी कि किसकी बायोग्राफी है, किसकी जीवनी है, तो याद रखिएगा हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया पर ये सवाना लिखे थे, यानी कि हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की ये सवाना है निज़ामी बंसुरी। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि Khawaza hasan nezami ने सवाना निज़ामी बंसुरी किसके लिए लिखा, यानी कि किस पर लिखा, तो ऑप्शन में दिया रहेगा हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया। ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसको धीरे से आप लोग टिक कर दीजिएगा अगर आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए तो। ठीक है, और आखिर में इनका इंतकाल हो गया था 31 जुलाई 1955 ईस्वी को। ठीक है, तो फाइनली Khawaza hasan nezami यानी कि मुसन्निफ़ के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया था वो सभी डिटेल्स को मैं यहाँ पर बता दी आप लोगों को। अब चलिए ज़रा इस चैप्टर को समझ लेते हैं। अब चैप्टर को स्टार्ट करती हूँ मैं, और देखिए कितना मज़ेदार ये चैप्टर है। राइटर के बारे में तो समझ लीजिए, अगर समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर बताएं और वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। ठीक है ना, तो चलिए यहाँ पर बढ़ते हैं चैप्टर की तरफ। चैप्टर का नाम है Mitti ka tel, जो कि एक मजमून यानी कि निबंध है। अच्छा, थोड़ा मजमून के बारे में समझ लेते हैं। मजमून जिसको हिंदी में कहा जाता है निबंध और इंग्लिश में कहा जाता है एसे।
यानी कि किसी भी टॉपिक के बारे में मुकम्मल जानकारी लिख कर बयान कर देना ही मज़मून कहलाता है। यानी कि किसी भी चीज़ के बारे में पूरी जानकारी लिख कर बयान कर दो तो उसको लिखे हुए को क्या कहते हैं हम लोग, मज़मून कहते हैं। और मज़मून की चार किस्में होती हैं, ठीक है। मज़मून की कितनी किस्में? चार किस्में। पहला है तनक़ीदी मज़मून, दूसरा है ज़रीफ़ाना मज़मून, तीसरा है इल्मी मज़मून और चौथा है इंशाइया, ठीक है। तो ये चार किस्म आप लोगों के बुक में दी गए हैं, यानी कि चार टाइप दिए गए हैं मज़मून के। सिर्फ नाम आप लोगों को याद रखना है। अच्छा, तनक़ीदी मज़मून किसे कहते हैं? नाम में ही है। तनक़ीद का मतलब होता है खरे खोटे की पहचान करना। तनकीद को हिंदी में कहा जाता है आलोचना। आलोचना का मतलब ये नहीं कि सिर्फ बुराई करो, जी नहीं। आलोचना का मतलब होता है अच्छाई और बुराई दोनों ज़ाहिर करो, यानी कि जो भी क्वालिटी है, जो भी खूबी है वो भी बताओ और जो कमी है उसको भी बताओ, उसको कहते हैं आलोचना। और उर्दू में क्या कहते हैं? तनकीद। यानी कि राइटर, मुसन्निफ़ अगर कुछ भी लिखा है, चाहे वो अफसाना लिखा हो यानी कि कहानी लिखा हो, नज़्म यानी कि कविता लिखा हो, मज़मून लिखा हो, खाका लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, उसमें क्या खूबी है और क्या कमी है, खरे खोटे की पहचान करना कि उसमें क्या क्वालिटी है और उसमें क्या डिमेरिट है, मतलब कि अच्छाई और बुराई दोनों लिख कर बयान कर देना ही क्या कहलाता है? तनकीद कहलाता है। अब यहाँ पर तनकीदी मज़मून किसे कहते हैं, आप लोग रिलेट कर लीजिए। तनकीदी मज़मून उस तरह के मज़मून को कहते हैं जिस मज़मून में जिस टॉपिक के ऊपर वो मज़मून लिखा गया हो उस टॉपिक की अच्छाई और बुराई दोनों बताई गई हो। और तनकीदी मज़मून में जो है शेर व शायरी की भी, शेर व शायरी की तरफ भी रुझान होता है। यानी कि तनकीदी मज़मून जो होता है ना, उसमें जिस टॉपिक के ऊपर मज़मून लिखा गया रहता है उसकी अच्छाई बुराई दोनों बताई गई रहती है और प्लस शेर व शायरी की तरफ भी रुझान होता है, यानी कि शेर व शायरी की तशरीह व तफरीह भी होती है। तो उस तरह के मज़मून को कहा जाता है तनकीदी मज़मून। और इल्मी मज़मून नाम से ही क्लियर है, इल्म यानी कि जिस मज़मून से हमें इल्म हासिल हासिल हो, यानी कि ज्ञान मिले, नॉलेज मिले, उस तरह के मज़मून को कहते हैं हम लोग इल्मी मज़मून। और उसी तरीके से है ज़रीफ़ाना मज़मून। ज़रीफ़ाना मज़मून उस तरह के मज़मून को कहते हैं जिसमें हँसी हंसी मजाक हो, जिस टॉपिक के ऊपर मज़मून यानी कि निबंध लिखा गया है उस पर कमेंट किया गया हो और जिस मज़मून को पढ़ने के बाद थोड़ी सी हंसी हो, मतलब हंसी आया, जिसमें हंसी मजाक हो, उस तरह के मज़मून को कहा जाता है ज़रीफ़ाना मज़मून। और लास्ट है इंशाइया। तो इंशाइया किसे कहते हैं, आप लोगों को आगे तो पढ़ना ही है, एक ऐसा चैप्टर है जो कि खुद इंशाइया है, तो आगे मैं आप लोगों को डीपली बताऊंगी कि इंशाइया किसे कहते हैं। बस आप लोग इतना याद रखिएगा कि मज़मून की चार टाइप आप लोगों के बुक में दिया गया है। चारों टाइप का क्या नाम है, तो तनकीदी मज़मून, इल्मी मज़मून, ज़रीफ़ाना मज़मून और इंशाइया, ठीक है। चलिए अब समझते हैं ये जो Mitti ka tel है इस पर, इसके ऊपर जो मज़मून लिखा गया है, इस Mitti ka tel में क्या बताया गया है। देखिए स्टार्टिंग में Khawaza hasan nezami बता रहे हैं कि इस दुनिया में खुदा ने चार अंसुर यानी कि चार तत्व पैदा किए हैं।
आग, हवा, पानी और खाक। आग, हवा, पानी और खाक, यानी कि इस दुनिया में चार तत्व है, आग, हवा, पानी, खाक। खाक का मतलब क्या? मिट्टी। खाक को ही क्या कहते हैं हम लोग? मिट्टी कहते हैं। तो बताया गया इस चैप्टर के स्टार्टिंग में कि इस दुनिया में जो चार अंसुर है, चार तत्व है, आग, हवा, पानी और खाक, इन चारों में जिसको सबसे ज़्यादा हकीर व ज़लील समझा जाता है ना, वो है खाक, यानी कि मिट्टी। यही वो मिट्टी है जो कि पानी के बहाव से बह जाती है, आग की तमाज़त यानी कि गर्मी से झुलस जाती है, हवा के झोंके के साथ उड़ जाती है, और यही वो मिट्टी है जिसको तमाम इंसान, इस दुनिया के तमाम लोग, तमाम इंसान अपने पाँव से रौंदते हैं। इतनी तकलीफ़ को बर्दाश्त करती है, इतना इसको तकलीफ़ होता है, लेकिन फिर भी उफ़ तक नहीं करती है। बल्कि जब इससे जाकर पूछो तो उल्टा में ये खुदा का शुक्रिया अदा करती है कि खुदा ने मेरा मर्तबा इतना बुलंद बनाया कि हर चीज़ का ख़मीर मुझसे है। यानी कि इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं उसका ख़मीर किससे है? मिट्टी से है, यानी कि सभी चीज़ों को मिट्टी से बनाया गया है। तो ये उल्टा में खुदा का शुक्रिया अदा करती है कि खुदा तेरा लाख लाख शुक्रिया है कि मेरा मर्तबा इतना बुलंद है कि हर चीज़ का ख़मीर मुझसे है, सभी चीज़ जो है ना मिट्टी से बनी हुई है। ठीक है, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है आप लोगों के एग्ज़ाम में, सब्जेक्टिव की बात मैं कर रही हूँ, सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है कि मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर हमें क्यों तरस आता है। Subjective question most important question है, बहुत बार पूछा गया है आप लोगों के एग्ज़ाम में। अगर आप लोग टॉपिक समझ गए हैं तो नो डाउट आप लोग आसानी से अपने ज़ुबान में आंसर लिख सकते हैं। किताबी भाषा कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि आप लोग किताबी भाषा में ही लिखेंगे आंसर, बिल्कुल नहीं। अगर आप लोग टॉपिक समझ गए तो अपने हिसाब से आंसर लिख सकते हैं। बताइए मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर हमें क्यों तरस आता है? आसानी से आप लोग लिख सकते हैं कि इस दुनिया में चार अंसुर हैं, आग, हवा, पानी और खाक, और इन चारों अंसुर में जिसको सबसे ज़्यादा हकीर व ज़लील समझा जाता है वह है खाक, यानी कि मिट्टी। ये वही मिट्टी है जो पानी के बहाव के साथ बह जाती है, आग की तमाज़त यानी कि गर्मी से झुलस जाती है, हवा के झोंके के साथ उड़ जाती है, और ये वही मिट्टी है जिसको तमाम मखलूक़ात यानी कि इस दुनिया के तमाम लोग अपने पाँव से रौंदते हैं, लेकिन फिर भी ये उफ़ तक नहीं करती है। इसी वजह से हमें मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर तरस आता है। कितना आसानी से लिख लिए। तो वही मैं बोल रही हूँ कि टॉपिक को समझना इम्पॉर्टेंट है, ना कि याद रखना। अगर रट्टा मारेंगे तो जल्द ही भूल जाएंगे, अगर समझे रहेंगे तो अपने हिसाब से भी आंसर लिख सकते हैं अपनी भाषा में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे बताया गया है, मतलब कि इस निबंध में Khawaza nezami लिखे हैं कि इसी मिट्टी के तह में, देखिए मैं लिखी हूँ खाक यानी कि मिट्टी, इसी मिट्टी के तह में नायाब ख़जाने कुदरत ने छुपा रखे हैं, जिसका इस्तेमाल, जिसको इस्तेमाल में लाकर इंसान आदमी कहलाता है। यानी कि इस दुनिया में तमाम मतलब नायाब नायाब ख़जाने कुदरत ने छुपा रखे हैं।
ठीक है, जैसे कि सोना, चांदी, हीरे, जेवरात, मतलब कि ये जितनी भी चीज़ें हैं ये कहाँ से, मिट्टी से ही तो निकलते हैं ना। यहाँ तक कि फसल हो गया, सब साग सब्जी वगैरह जितनी भी चीज़ें, मतलब कि ये मिट्टी, सोचिए मिट्टी की कितनी अहमियत है। तो वही यहाँ पर बताया जा रहा है कि इसी मिट्टी के तह में नायाब ख़जाने कुदरत ने छुपा रखे हैं, जिसको इस्तेमाल में लाकर आदमी, इंसान आदमी कहलाता है। ठीक है, और इसी मिट्टी के तह में एक चिकना और बदबूदार पानी है जिसको हम लोग कहते हैं Mitti ka tel. ठीक है, तो अब बात आती है मिट्टी के तेल की। तो Mitti ka tel जैसा कि आप लोग जानते हैं, इसका खुशबू नहीं बल्कि बदबू होता है और यही बदबू कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है। ठीक है, तो Mitti ka tel और चमेली और मोतिया के तेल के बीच कंपटीशन कराया गया है, इसी वजह से मैं लिख दी हूँ Mitti ka tel वर्सेस चमेली और मोतिया का तेल। ठीक है, तो इस चैप्टर में बताया गया है कि खुशबू के लिहाज से Mitti ka tel और चमेली और मोतिया के तेल के बीच कंपटीशन कराया जाए, यानी कि कंपैरिजन किया जाए, तो चमेली और मोतिया का तेल जीत जाते हैं, क्योंकि चमेली और मोतिया का तेल खुशबू बहुत, मतलब चमेली और मोतिया का तेल का जो खुशबू होता है बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, यानी कि लोग सूंघना पसंद करते हैं। लेकिन वही बात करें मिट्टी के तेल की खुशबू की, तो इसका खुशबू नहीं बल्कि बदबू होता है और इस बदबू को सूंघते ही सभी लोग अपना नाक और मुंह ढक लेते हैं, यानी कि नाक मुँह चढ़ा लेते हैं, बहुत ज़्यादा महक रहा है, बदबू आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर तो खुशबू के लिहाज से चमेली और मोतिया का तेल जीत जाते हैं, लेकिन अगर बात की जाए ज़रूरत के लिहाज से कि किसकी ज़रूरत ज़्यादा है, किसका सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, इस्तेमाल होता है, तो फिर ज़रूरत के लिहाज से Mitti ka tel जीत जाता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा यूज़ जो है ना चमेली और मोतिया के तेल से ज़्यादा यूज़ होता है Mitti ka tel. पूरे दुनिया में मिट्टी के तेल का यूज़ सबसे ज़्यादा है, तो ज़रूरत के लिहाज से Mitti ka tel जो है ना ये जीत जाता है। इसी मिट्टी के तेल की रोशनी में नमाजी नमाज़ पढ़ता है, पुजारी पूजा करता है, बच्चे अपना सबक याद करते हैं। इसी मिट्टी के तेल की रोशनी में चोर चोरी करता है और इसी मिट्टी के तेल की रोशनी में चोर को पुलिस पकड़ भी लेता है। ठीक है, तो ये सारा चीज़ बताया गया है इस चैप्टर में। आगे बढ़ते हैं। अब बात की गई है Mitti ka tel जो है ना वो इंसान का शरीक गम है, यानी कि Mitti ka tel जो है वो इंसान के गम में शरीक होता है। कैसे? जब इंसान की जुदाई हो जाती है, ठीक है, यानी कि उसका ब्रेकअप हो जाता है, लड़की छोड़कर चली जाती है, इंसान जो है ना टूट जाता है, गम में डूब जाता है और अंधेरे कमरे में चुपचाप अकेले बैठा रहता है, तो उस वक्त कोई और नहीं, Mitti ka tel ही जल जल कर अपना वजूद ख़त्म करती है और उस इंसान के गम में शरीक होती है। यानी कि उस वक्त मिट्टी के तेल का जो चिराग जल रहा होता है, उसी चिराग की रोशनी से पूरा घर जो है ना, पूरा कमरा रोशन हुआ रहता है और उसमें जो आप यूँ कह सकते हैं आशिक होता है, वो चुपचाप बैठकर अपने गम में डूबा रहता है, यानी कि उसका जुदा मतलब जुदाई हो गई रहती है तो फिर गम में डूबा रहता है। और उस वक्त कौन साथ देता है, उसके गम में कौन शरीक होता है, तो Mitti ka tel. Mitti ka tel जल जल कर अपना वजूद ख़त्म करता है और इंसान के गम में शरीक होता है, ठीक है। तो इसी वजह से कहा गया है कि Mitti ka tel इंसान का शरीक गम है। क्वेश्चन यहाँ पर इस तरह से पूछेगा कि बताइए Mitti ka tel इंसान का शरीक गम कैसे है, तो आप लोग को बस यही चीज़ लिख कर बता देना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगर अमेरिका के ताजिर की बात की जाए, यानी कि बिजनेसमैन जिसका नाम है रॉकफेलर, तो रॉकफेलर जो है ना, ये Mitti ka tel का तजारत ही स्टार्ट किया था, यानी कि बिजनेस स्टार्ट किया था। और धीरे धीरे देखते देखते मिट्टी के तेल की बिजनेस करते करते धीरे धीरे तरक्की करते करते एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन गया, ठीक है। सोचिए, सिर्फ और सिर्फ Mitti ka tel की तजारत करने की वजह से, बिजनेस करने की वजह से ये अमेरिका का बिजनेसमैन एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन गया, जो कि एकदम शून्य से शुरुआत किया था, ठीक है। अब लास्ट में आखिर में बात किया गया है कि ये जो Mitti ka tel है ये बिल्कुल बेगर्ज और बेताल्लुक है। क्यों बेगर्ज और बेताल्लुक का मतलब Mitti ka tel जो है ना, इसको किसी से कुछ लेना देना नहीं है। बेताल्लुक है मतलब इसका कोई ताल्लुक नहीं है किसी से, मतलब कि मिट्टी के तेल की रोशनी में कोई नमाजी नमाज़ पढ़े या फिर पुजारी पूजा करे या फिर बच्चे सबक याद करे या फिर चोर चोरी करे या फिर शराब पीने वाला आदमी शराब पिए या फिर पुलिस चोर के पकड़े, इससे कोई मतलब नहीं है मिट्टी के तेल को। मिट्टी के तेल का काम है रोशनी देना। अब इसकी रोशनी में कोई कुछ भी करे उससे इसका कोई ताल्लुक नहीं है, यानी कि ये बिल्कुल बेगर्ज और बेताल्लुक है, बस इसको रोशनी देने से मतलब है। लेकिन इसका मतलब आप लोग ये मत समझिएगा कि मिट्टी के तेल के पास ऐसी ताकत नहीं है कि ये अपने रोशनी में हो रहे गलत कामों को रोक सके। बेशक इसके पास सभी ताकतें हैं, खुदा ने सभी ताकतों को दे रखा है मिट्टी के तेल को, यानी कि अगर ये चाहे तो अपनी ताकत का इस्तेमाल करते हुए इस दुनिया को तबाह व बर्बाद कर सकता है Mitti ka tel. लेकिन Mitti ka tel सिर्फ अपनी अच्छी ताकतों का इस्तेमाल करता है ताकि किसी को भी किसी भी तरह की तकलीफ़ ना उठानी पड़े, यानी कि लोगों को तकलीफ़ ना हो। इस वजह से Mitti ka tel जो है ना अपनी अच्छी ताकतों का इस्तेमाल करता है। अगर ये चाहता तो मिट्टी के तेल की रोशनी में जो हो रहे गलत काम हैं, जो शराब पी रहा इंसान है या फिर जितने भी चोरियां हो रही हैं, जो गलत काम हो रहे हैं इस तेल की रोशनी में, तो फिर ये अपने आतती आस अपने आतिशी तमाचे से लोगों को ख़बरदार कर सकता है, ठीक है। ये अपने ताकतों का इस्तेमाल करते हुए लोगों को ये गलत काम करने से रोक सकता है।
लेकिन ये अपनी सिर्फ अच्छी ताकतों का इस्तेमाल करता है ताकि लोगों को किसी भी तरह की कोई तकलीफ़ ना हो। तो सोचिए, अगर इसी तरीके से हर इंसान भी अपनी अच्छी ताकतों का इस्तेमाल करे ना, तो इस दुनिया में अमन और शांति पैदा हो सकती है। यानी कि इसी सुलह की पॉलिसी को इंसान अपना ले तो इस दुनिया में शांति पैदा हो सकती है। यानी कि इंसान के अंदर अच्छी और बुरी दोनों ताकत होती है, लेकिन इंसान जो है अपनी अच्छी ताकतों को भुला देता है और बुरी ताकतों को काम में लाता है और ख़ुद को भी तकलीफ़ पहुंचाता है और यहाँ तक कि दूसरों को भी तकलीफ़ देता है। सोचिए ना, मान लीजिए एज एग्जांपल मैं बोल रही हूँ, एक बाप है और उसका एक बेटा है। बाप कोई काम करने के लिए कह दिया अपने बेटे से, तो बेटा जो है ना चिल्ला कर बोल दिया, अपने बाप को ही डांट दिया। हालांकि बाप बेटा जो है ना वो अपने बाप से प्यार से भी बात कर सकता है, अच्छे से भी बात कर सकता है, लेकिन बेटा के अंदर गुरूर है। यानी कि इंसान के अंदर अच्छाई और बुराई दोनों होती है, दोनों ताकतें होती है। बेटा जो है ना उसके अंदर दोनों ताकतें होंगी, अच्छी और बुरी, लेकिन अपने बाप को डांट रहा है, चिल्ला रहा है, उस पर गरज रहा है, यानी कि वहाँ पर वो अपनी अच्छी ताकतों का इस्तेमाल करने के बजाय बुरी ताकतों का इस्तेमाल कर रहा है और अपने बाप को तकलीफ़ पहुँचा रहा है। यानी कि बाप को तो तकलीफ़ पहुँचा ही रहा है, उसके बाद से बाप जब नाराज़ होंगे तो ख़ुद को तकलीफ़ पहुँचेगा, यानी कि अपने आप को तकलीफ़ पहुँचाएगा। तो इसी तरीके से इंसान को अपनी बुरी ताकतों को छोड़कर अच्छी ताकतों का इस्तेमाल करना चाहिए ताकि इस दुनिया में अमन पैदा हो सके, अमन कायम हो सके, ठीक है ना। और फाइनली यहाँ पर ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। यही बताया गया है कि ये जो Mitti ka tel है, ये जिस तरह बेगर्ज और बेताल्लुक़ है, ये ये जिस तरह सुलह की पॉलिसी की को अपनाता है, उसी तरीके से हर इंसान को सुलह की पॉलिसी अपनानी चाहिए, यानी अपनी अच्छी ताकतों का इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है। और फाइनली यहाँ पर चैप्टर नंबर टू भी कंप्लीट हो गया, Mitti ka tel. बताइए मज़ा आ गया ना, यहाँ पर चैप्टर भी कंप्लीट हो गया। तो अगर आप लोगों को समझ में आया है जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ एकदम बेहतरीन ढंग से, और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक तो फटाफट कर दे, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और कमेंट में लिखकर बताएं कि कैसा लगा ये चैप्टर और इस चीज़ इस चैप्टर से आप लोग को क्या सीख मिली। सीख आप लोग को कमेंट में लिखकर बताना है कि इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आप लोग को क्या सीख मिली, कमेंट में लिखकर बताइए। और वीडियो कैसा लगा, समझ में आया कि नहीं, ये भी आप लोग को लिखकर बताना है। कमेंट बॉक्स किस लिए बनाया गया है? अपनी दाखिली जज्बात को जाहिर करने के लिए, यानी कि अपने इस वीडियो को देखने के बाद आपके अंदर जो भी इमोशन जाग रहा है, ठीक है, जो भी ख्यालात आ रहे हैं, जो भी आप अनुभव कर पा रहे हैं, वो आप कमेंट में लिख कर बताएं, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स इसीलिए तो बनाया गया है, फटाफट लिख कर बताएं। और इस चैप्टर के बाद यानी कि चैप्टर नंबर टू भी तो कंप्लीट हो गया, अब हम लोग अगले चैप्टर की तरफ बढ़ेंगे, चैप्टर नंबर थ्री। तो इसके नेक्स्ट वीडियो का आप लोग इंतज़ार कीजिए। और यहाँ तक अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो पीडीएफ तो इसका टेलीग्राम पर डाल ही दिया जाएगा। चैप्टर वन का पीडीएफ डाल दिया गया है टेलीग्राम पर, अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो जाकर देखिए और डाउनलोड कर लीजिए फटाफट। अब यहाँ पर चैप्टर टू का स्क्रीनशॉट आप चाहे तो ले सकते हैं, नहीं तो डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से जुड़कर पीडीएफ। तो अगर आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें, नहीं तो पीडीएफ डाउनलोड कर लें। अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अब आप लोग अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा। और हाँ, अगर एक दो दिन वीडियो एब्सेंट हो जाता है तो आप लोग ये मत सोचिएगा कि मैम चुपचाप बैठी हुई हैं, वीडियो नहीं अपलोड कर रही हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कैमरे के पीछे आप सभी लोगों के लिए ही मेहनत चलती है। यहाँ पर हर रोज़ कंटेंट पीपीटी वगैरह तैयार किया जाता है, पीडीएफ वगैरह तैयार किया जाता है, तो सिर्फ आप ही लोगों के लिए काम होता है। और एक दो दिन वीडियो अपलोड नहीं हो पाता है, एब्सेंट हो जाता है, तो आप लोग पिछला वाला वीडियो देख लीजिएगा, उसी को रिवीजन कीजिएगा और तब तक तो नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो ही जाएगा। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा एक दो दिन एब्सेंट हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में हम लोग अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।